Hello and welcome to MathsMatter classes. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग SIMPLIFICATION के वो पांच प्रश्न को सॉल्व करेंगे जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं और स्टूडेंट्स अक्सर उसमें गलती कर बैठते हैं या ज़्यादा टाइम ले लेते हैं। तो आइए देखते हैं कि वो पांच प्रश्न क्या है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है 125 भागा 25 भागा 5। तो इसमें अक्सर बच्चे गलती कर देते हैं कि पहले 25 में 5 से भागा देते हैं और फिर जो आता है उससे 125 में भागा देते हैं और इस प्रकार से प्रश्न गलत हो जाता है। तो इस प्रकार के प्रश्न के लिए आपको डायरेक्ट क्या करना है कि 125 के बटा में इसको भी लिख देना है और इसको भी लिख देना है, 25 गुना 5। और इस तरीके से आप देखेंगे कि 25 पचे 125 और ये 5 5 कट के कितना हो जाता है 1। तो इस तरीके से हमारा इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी। अब ये कैसे होता है ये देख लीजिए। जैसे यहाँ पे 125 है और जब इस भागा को आप गुना में तब्दील करेंगे तो आप जानते हैं कि इसके इस साइड वाला पलट जाता है। तो ये 25 बटा एक है, मतलब कितना हो जाएगा, एक बटे पच्चीस हो जाएगा। और फिर से इसको जब यदि हम गुना के रूप में बदलेंगे तो ये पाँच बटे एक जो है वो क्या हो जाएगा, एक बटे पाँच। और इस तरीके से ये सॉल्व हो जाएगा और ये आ जाएगा। तो पच्चीस, पचे एक सौ पच्चीस और फिर से ये पाँच पाँच कट के कितना आ जाएगा, 1 आ जाएगा। तो इस तरीके से आपको इस क्वेश्चन को हल करना है। अब दूसरा क्वेश्चन है ये नौ सौ निन्यानवे पूर्णांक नौ सौ पंचानवे बटे नौ सौ निन्यानवे इंटू नौ सौ निन्यानवे। तो इस तरीके के प्रश्न के लिए आपको एक बात ध्यान में रखना होगा कि जब भी आप ए पूर्णांक बी बटे सी पूर्णांक के रूप में आ, कोई संख्या को लिखे तो आपको समझना चाहिए कि इस यहाँ पे बीच में प्लस है, इसको आप लिख सकते हैं ए प्लस बी बटे सी। और इस तरीके से लिखने से बहुत सारा प्रश्न आसानी से सॉल्व हो जाता है। तो यहाँ भी हम लोग अप्लाई करते हैं। यहाँ नौ सौ निन्यानवे पूर्णांक नौ सौ पंचानवे बटे नौ सौ निन्यानवे है, इसका मतलब कि नौ सौ निन्यानवे प्लस नौ सौ पंचानवे बटा नौ सौ निन्यानवे है और ये नौ सौ निन्यानवे दोनों के साथ बारी बारी गुना होगा। तो ये इसके साथ गुना होगा तो नौ सौ निन्यानवे का होल स्क्वायर हो जाएगा, प्लस ये इसके साथ गुना होगा तो ये और ये कट जाएगा और हो जाएगा कितना, नौ सौ पंचानवे। अब आपको क्या करना है कि नौ सौ निन्यानवे का होल स्क्वायर निकालना है। होल स्क्वायर निकालने का आसान तरीका इसका क्या होगा कि नौ सौ निन्यानवे को हम लिख सकते हैं एक हज़ार माइनस वन, एक हज़ार माइनस वन का होल स्क्वायर प्लस नौ सौ पंचानवे। होल स्क्वायर कैसे निकलेगा, ये एक पे तीन जीरो है, स्क्वायर करेंगे तो एक पे कितना जीरो हो जाएगा, छः जीरो हो जाएगा। A square plus two A B, तो टू इंटू एक हज़ार गुने एक, तो टू इंटू एक हज़ार।
आ, ये माइनस में होगा minus two A B plus B square मतलब कितना वन, और प्लस में कितना है नाइन नाइन्टी फाइव है। तो प्लस वाला को एक साथ आप जोड़ लीजिए और फिर उसमें से हम क्या घटा देंगे, दो हज़ार घटा देंगे, तो ये कितना हो जाएगा नौ सौ पंचानवे और एक नौ सौ छियानवे, और इसमें जोड़ेंगे तो हमारा कितना हो जाएगा एक हज़ार और ये तीन जीरो के जगह नौ नौ छः, क्योंकि ये नौ सौ पंचानवे और एक नौ सौ नौ सौ छियानवे हो गया। और इसमें से घटा देना है कितना दो हज़ार, तो दो हज़ार घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, छः में से जीरो गया छः, नौ में से जीरो गया नौ, नौ में से जीरो गया नौ, और यहाँ पे दस, दस में से दो गया आठ, और यहाँ पे नौ, और ये दस में से एक इधर गया था तो यहाँ पे क्या नौ, तो आंसर हो जाएगा nine nine eight nine nine six. तो इस तरीके से आप इस प्रश्न को हल कर सकते हैं, ये अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। अब हमारा तीसरा प्रश्न है सत्रह पूर्णांक एक बटे सात जोड़ अठारह पूर्णांक दो बटे सात जोड़ उन्नीस पूर्णांक तीन बटे सात जोड़ बीस पूर्णांक एक बटे सात। कभी कभी ये प्रश्न डायरेक्टली पूछता है या कभी कभी मिक्स करके पूछता है, इसमें कुछ और भी दे देगा। तो इसका कहने का मतलब है कि आपको इन सब के पूर्णांक को तोड़ना नहीं है। अभी जो हमने आपको बताया कि ए पूर्णांक बी बटे सी लिखा हुआ है, इसको आप सबको समझना है कि यहाँ बीच में रहता है प्लस, मतलब ए प्लस बी बटे सी। तो यही कॉन्सेप्ट इसमें अप्लाई कर देना है। ये सत्रह पूर्णांक एक बटे सात है, इसका मतलब सत्रह प्लस एक बटे सात प्लस यहाँ अठारह पूर्णांक दो बटे सात है, मतलब अठारह प्लस दो बटे सात, सेम उन्नीस प्लस तीन बटे सात प्लस बीस प्लस एक बटे सात। आपको जो जो पूर्ण संख्या दिख रहा है उसको एक साथ जोड़ लीजिए और जो आ, आपको फ्रैक्शन में दिख रहा है, भिन्न में दिख रहा है, उसको एक साथ जोड़ेंगे। तो यहाँ से कितना हो जाएगा सत्रह और अठारह पैंतीस, पैंतीस और बीस कितना हो जाएगा पचपन में से एक घटा देंगे तो चौवन, और चौवन और बीस कितना हो जाएगा चौहत्तर हो जाएगा। तो चौहत्तर प्लस इन सबको जोड़िए, एक बटे सात, दो बटे सात, तीन बटे सात, एक बटे सात। तो आप देख पा रहे हैं कि सबका हर समान है, तो सबका जब हर समान है तो अंश यदि योगफल के रूप में रहेगा तो जोड़ लेंगे और घटाव में रहेगा तो घटा लेंगे। तो सबको आप देख पा रहे हैं क्या प्लस में है, तो जोड़ लेंगे, दो और एक तीन, तीन तीन छः और एक सात, और बटे में क्या है सात है, तो सात बटे सात कितना होता है एक, अर्थात चौहत्तर प्लस एक बराबर पचहत्तर, ऑप्शन नंबर बी। ये हो जाएगा आंसर। इतना जल्दी आप बना सकते हैं, आपको ये पूरा पूर्णांक तोड़ने का जरूरत नहीं। आप सवाल में ही देख लेंगे कि यहाँ पे प्लस समझ लेंगे, ये सत्रह अठारह उन्नीस बीस को जोड़ लेंगे और ऊपर में दो तीन पाँच छः सात बटे सात मतलब एक जोड़ के चौहत्तर प्लस एक पचहत्तर आंसर लिख सकते हैं। अब हमारा अगला प्रश्न है कि पचास भागा पच्चीस का दो गुना तीन। तो बॉडमास जैसे ही हम लोग पढ़ते हैं उसमें बॉडमास में हमारा पहले क्या आता है, ऑफ आता है, तो पहले ऑफ का क्रिया करना है, फिर क्या करना है, डिवाइड का करना है, और फिर क्या करना है, मल्टीप्लिकेशन का करना है। तो कभी-कभी बच्चे तीन दूना छः कर देंगे या ये पचास में पच्चीस से भागा दे देंगे, दो आएगा, दो दूना चार, तिया बारह। इस तरीके से नहीं करना है, हमें सबसे पहले ऑफ का क्रिया करना है, ऑफ का। तो हम जब यहाँ पे करेंगे तो पचास भागा और पच्चीस दूना क्या हो जाएगा, पचास हो जाएगा, गुना तीन। अब यहाँ हमारे पास गुना है, गुना है और भागा है, तो गुना और भागा में सबसे पहले क्या होता है, भागा होता है। तो पचास भागा पचास गुना में तीन, तो ये कितना हो जाएगा, वन, और वन इंटू थ्री थ्री। तो इस प्रकार से हमारा जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, थ्री, ना कि ट्वेल्व। पहले हम भागा नहीं देंगे, ध्यान रहे इस बात को कि पहले का का क्रिया होता है, फिर भाग का होता है, फिर क्या होता है, गुना होता है, ये ध्यान रखना है। और आज का ये पांचवा प्रश्न जो बेहद इंपॉर्टेंट है, अक्सर आपको सेट प्रैक्टिस में मिलेगा या एग्जाम में मिलेगा। इसमें क्या रहा है कि दो संख्याएं तीसरी संख्या से क्रमशः पच्चीस परसेंट तथा तीस परसेंट अधिक है, तो दूसरी संख्या पहली संख्या से कितना परसेंट अधिक है। मतलब यहाँ पे तीन संख्या का जिक्र किया है। मान लेते हैं ये पहली संख्या, ये दूसरी संख्या और ये तीसरी संख्या। यहाँ पे जिस भी संख्या से तुलना हो रहा हो उसी को हमको सौ मानना है। तो कह रहा है कि तीसरी संख्या से, तीसरी संख्या से, तो तीसरी संख्या को हम क्या मान लेंगे, सौ मान लेंगे। तो दो संख्या है, दो संख्या का मतलब क्या, पहली संख्या तथा दूसरी संख्या। ऐसा नहीं कि दूसरी और पहली मान लेंगे, वहीं गलत हो जाता है। दो संख्याएं मतलब पहली संख्या और दूसरी संख्या। तो दो संख्याएं तीसरी संख्या से क्रमशः पच्चीस परसेंट तथा तीस परसेंट अधिक है, मतलब पहली संख्या तीसरी संख्या से पच्चीस परसेंट अधिक होगी और दूसरी संख्या तीसरी संख्या से तीस परसेंट अधिक होगी। तो जब पहली संख्या तीसरी संख्या से पच्चीस अधिक होगी तो ये कितना हो जाएगा, एक सौ पच्चीस, और ये तीस परसेंट अधिक है तो सौ से तीस ज़्यादा एक सौ तीस। अब, अब आप इसको ऐसे पढ़ सकते हैं कि यदि पहली संख्या एक सौ पच्चीस होगी तो दूसरी एक सौ तीस और तीसरी सौ होगी। आगे कह रहा है कि दूसरी संख्या मतलब ये वाला पहली संख्या से मतलब इससे कितना अधिक है। तो अधिक का परसेंट जैसे ही आप निकालेंगे तो क्या निकालते हैं, अधिक बटे ओरिजिनल या जहाँ से कहिए गुना में सौ। तो प्रतिशत कैसे निकलेगा, कितना ज़्यादा है, तो आप देख पा रहे होंगे पाँच ज़्यादा है। कहाँ से ज़्यादा है, तो एक सौ पच्चीस ज़्यादा है, या जिसके साथ का से पर लगा रहे वो नीचे आता है। तो आप देख पा रहे हैं पहली संख्या से, तो पहली संख्या कहाँ आएगा, नीचे, और गुना में सौ। पच्चीस से ये कितना बार में, पाँच बार में, और पच्चीस से ये चार बार में, पाँच और पाँच कैंसिल, मतलब चार परसेंट। मतलब दूसरी संख्या पहली संख्या से चार परसेंट क्या है, अधिक है। इस तरीके से आप एग्जाम में क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे अगले वीडियो में इसी प्रकार के क्वेश्चन के साथ। तब तक वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, दोस्तों को फॉरवर्ड करें।